Hey guys, आज हम बनाएंगे सबका फेवरेट Shahi Paneer, जिसे बनाने के लिए हम एकदम सिल्की स्मूथ मखनी ग्रेवी प्रिपेयर करेंगे। और Shahi Paneer के नाम से आपको लग रहा होगा कि इसे बनाने में घंटों लग जाएंगे, बट ट्रस्ट मी, ये सब्ज़ी बनाने में इतनी आसान है कि हर बार आप यही बनाकर मेहमानों को सर्व करोगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं Shahi Paneer. इंग्रेडिएंट्स में मैंने यहाँ पर दो प्याज और चार टमाटर लिए हैं, साथ ही वन फोर्थ कप के करीब काजू लेने हैं, एक इंच टुकड़ा अदरक का, सात से आठ कली लहसुन और एक हरी मिर्च लेनी है। और यहाँ पर हमने दो कश्मीरी लाल मिर्च ली है जिसके बीज निकाल देने हैं और अदरक, लहसुन, प्याज, टमाटर इन सभी को हमने रफली चॉप कर लेना है। मखनी ग्रेवी के लिए जितने हम प्याज ले रहे हैं उससे डबल हमने टमाटर लेने हैं। अगर ये रेशियो से आप मखनी ग्रेवी बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगी। मखनी ग्रेवी बनाने के लिए एक पैन में दो टीस्पून ऑयल और दो टीस्पून बटर ऐड करेंगे। जैसे ये हल्का सा गर्म होगा हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे, साथ ही इसमें अदरक, लहसुन और हरी मिर्च भी ऐड कर देंगे। पंद्रह से बीस सेकंड के लिए हमें इसे सौटे कर लेना है। जैसे ही इसका कच्चापन दूर होगा हम इसमें कटे हुए प्याज और टमाटर ऐड करेंगे। साथ ही इसमें वन फोर्थ कप काजू ऐड करेंगे और प्याज टमाटर जल्दी से कुक हो जाए इसके लिए सॉल्ट ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हमें प्याज और टमाटर के सॉफ्ट होने तक इसे कुक कर लेना है, जिसे आठ से दस मिनट लगेंगे। अप्रॉक्सीमेटली दो तीन मिनट के लिए हम इसे बिना ढके ही कुक कर लेंगे। इस स्टेज पर प्याज और टमाटर पचास परसेंट तक कुक हो गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। अब पचास परसेंट हम इसे ढककर कुक कर लेंगे। तो एक गिलास पानी ऐड करेंगे और इसे कवर कर देंगे। फ्रेंड्स, काजू को कुक होने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, तो सात से आठ मिनट के बाद हम चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी चीज़ें हमारी अच्छे से कुक हो गई है। अब हम गैस की फ्लेम ऑफ करेंगे और इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे। तो यहाँ पर रूम टेम्परेचर पर आने के बाद मिक्सी में हमें इसे फाइन ब्लेंड कर लेना है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर मैंने फाइन पेस्ट बना ली है इसकी। अब हम इसे छान लेंगे। फ्रेंड्स, इस ग्रेवी को छानना बहुत ज़रूरी है। छानने से ये ग्रेवी का टेक्सचर सिल्की एंड स्मूथ होता है। और ये मखनी ग्रेवी में आप वेजिटेबल्स ऐड करके वेज मक्खन वाला भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये अदरक, टमाटर वगैरह जो भी रेशे होंगे वो सारे अलग हो जाएंगे और हमारी ग्रेवी का टेक्सचर आप देख सकते हैं कितना स्मूथ बनकर तैयार हुआ है। तो मखनी ग्रेवी हमारी रेडी है। अब हम तड़का लगाएंगे। तो इसके लिए एक पैन में ऑयल, घी और बटर ऐड करेंगे। तीनों ही चीज़ें हमने एक एक टेबलस्पून ली है। आप चाहे तो इसे ऑयल और बटर में भी बना सकते हैं, पर घी ऐड करने से बहुत ही अच्छा रिचनेस आता है Shahi Paneer में।
Gas की फ्लेम हम बिल्कुल लो रखेंगे और वन फोर्थ टीस्पून हल्दी, आधी टीस्पून धनिया पाउडर और एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे। कश्मीरी मिर्च ऐड करने से रंग बहुत ही अच्छा आता है Shahi Paneer में। आप चाहे तो देगी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। इन मसालों को दस से पंद्रह सेकंड के लिए सौटे कर लेंगे और अब हम इसमें प्रिपेयर की हुई मखनी ग्रेवी ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले डालते वक्त अगर आपको लगे कि पैन बहुत ज़्यादा गर्म हो गया है तो आप गैस की फ्लेम ऑफ भी कर सकते हैं, पर मसाले जलने नहीं चाहिए। अगर मसाले जल गए तो कड़वा टेस्ट आता है ग्रेवी में और इसका रंग भी ख़राब हो जाता है, तो इस बात का आप ख़ास ध्यान रखें। अब इस ग्रेवी में हमने जो ऑयल, बटर, घी ऐड किया था वो सारा सेपरेट होने तक हमें इसे कुक करना है। तो ढककर हम पाँच से छः मिनट के लिए इसे कुक कर लेंगे। तो यहाँ पर पाँच से छः मिनट के बाद हम चेक कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं ऑयल थोड़ा सा सेपरेट हो गया है और इसका मॉइस्चर लेवल भी कम हो गया है, यानी कि ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी हो गई है हमारी। तो इसकी कंसिस्टेंसी सेट करने के लिए आधा कप हम दूध ऐड करेंगे और Shahi Paneer हल्का सा स्वीट होता है खाने में, तो आधी टीस्पून हम चीनी ऐड करेंगे। साथ ही इसमें वन टीस्पून भुनी हुई कसूरी मेथी का पाउडर ऐड करना है और वन फोर्थ टीस्पून गरम मसाला ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर हमने जो दूध ऐड किया है उसे पकाना बहुत ज़रूरी है। इसे बस दो से तीन मिनट लगेंगे। दो से तीन मिनट के बाद आप देखेंगे कि ग्रेवी हमारी थिक हो गई है। अब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तो सबसे पहले दो टेबलस्पून मलाई ऐड करेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही इसमें वन फोर्थ टीस्पून इलायची का पाउडर और थोड़ा सा बटर ऐड करेंगे और दो सौ ग्राम पनीर के क्यूब्स ऐड कर देंगे। अब इन सारी चीज़ों को हमें बिल्कुल हल्के हाथों से मिलाना है। अगर आपको इलायची का फ्लेवर नहीं पसंद सब्ज़ी में तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं, पर होटल एंड रेस्टोरेंट्स में जो Shahi Paneer मिलता है उसमें ज़रूर से डालते हैं। अब बस ग्रेवी का सारा फ्लेवर पनीर में आ जाए उसके लिए दो मिनट के लिए हम इसे ढककर कुक कर लेंगे। तो बस दो मिनट के बाद हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने जो भी ऑयल, बटर, घी ऐड किया था वो सारा सेपरेट हो गया है। यहाँ पर सब्जी की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, मैंने हल्की सी गाढ़ी रखी है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसकी कंसिस्टेंसी सेट कर सकते हैं। चाहे तो थोड़ा दूध और डाल के आप इसको लूज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा मज़ेदार rich and creamy shahi paneer ready है सर्व करने के लिए। आप चाहे तो इसे ऐसे ही सर्व कर सकते हैं या तो फिर इसे गार्निश कर सकते हैं फ्रेश क्रीम के साथ, जैसे कि हर रेस्टोरेंट्स में मिलता है। I hope आज की ये Shahi Paneer की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। Do like, comment, share and subscribe to my channel for more such wonderful recipes. I'll see you in my next video with one more easy recipe. Till then, bye-bye and take care of yourself.